नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जोहार। झारखंड में कई मजदूर हैं, रजिस्टर्ड मजदूर की हम सिर्फ बात कर लें तो राज्य में कुल दस लाख पचास हजार रजिस्टर्ड मजदूर हैं। बिना रजिस्टर्ड वाला का संख्या भी अनंत होगा। लेकिन राज्य सरकार में वर्तमान समय में कह रही है कि हम तीन हजार लोगों को ही रोजगार मुहैया करा पाएंगे और बाकी लोगों को नहीं। इसका मतलब दस लाख सैतालीस हजार जो रजिस्टर्ड मजदूर हैं, सरकार के पास उनको देने के लिए कोई काम नहीं है। अब रजिस्ट्रेशन कैसे हो रहा है ये समझिए। जो लॉकडाउन के दौरान प्रवासी मजदूर बाहर से आए उनका रजिस्ट्रेशन किया गया। अभी भी श्रम विभाग, झारखंड सरकार का श्रम विभाग रजिस्ट्रेशन कर रहा है। लोग फोन करा करा के रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं कि मेरा नाम ये है, उम्र ये है, इतना का रहने वाला है, ये आधार कार्ड है और ये काम जानते हैं। जैसे कोई प्लम्बर का काम जानता है, कोई राजमिस्त्री का काम जानता है, कोई इसी तरीके से पंखा बनाना, इस तरीके का तमाम काम जानता है। तो श्रम विभाग इन मजदूरों को रजिस्टर्ड कर रहा है। उसके साथ एक संस्था है, संस्था का नाम है फिया फाउंडेशन। फिया फाउंडेशन इन मजदूरों के लिए श्रम विभाग के साथ मिलकर काम कर रही है, ताकि पहले तो वो रजिस्टर करने का काम किया, अब उन लोगों को रोजगार मुहैया कराने का। श्रम विभाग में जो अभी तीन हजार का, मतलब मान लीजिए अगर झारखंड सरकार कह रही है कि तीन हजार मजदूरों को रोजगार हम दे देंगे, तो सबसे इंटरेस्टिंग बात आपको ये लगेगा कि तीन हजार का तीन हजार बाहर से डिमांड आया है, मतलब दूसरे राज्यों से मजदूरों का डिमांड आया है कि ठीक है, अगर झारखंड में मजदूर हैं तो हम काम करने को तैयार हैं, मतलब दूसरे बाहर राज्य से कंपनी को ये मिला है कि भाई आप आइए, हमको काम हम देंगे। सबसे बड़ी बात है इसमें कौन सा विभाग से सबसे ज़्यादा काम आया है, ये समझना होगा आपको। तो वो है भवन निर्माण, मतलब अगर बिल्डिंग बनाने वाला है, राजमिस्त्री है, सीमेंट ढोने वाला है, ये सब कंस्ट्रक्शन का काम करने वाला है उसका, और दूसरा टेक्सटाइल मतलब कपड़ा का, ये दूगो का जमावड़ा है, मतलब बाहर राज्यों में भी डिमांड है। तो पंद्रह सौ लोगों का डिमांड आया है सिर्फ भवन निर्माण से, और पंद्रह सौ ही मान लीजिए टेक्सटाइल से भी आया है कि भाई आप आइए। सबसे ज़्यादा भवन निर्माण और टेक्सटाइल में ही मजदूरों का डिमांड है। एक बात तो क्लियर हो गया कि झारखंड में रोजगार का सृजन नहीं हो रहा है। मनरेगा को छोड़ दिया जाए तो सरकार के पास ऐसा कोई विकल्प नहीं है कि आप अगर बेरोजगार हैं तो आपको रोजगार मुहैया करा देगी। सरकारी नौकरी या कॉन्ट्रैक्ट वाला के छोड़ के हम बोल रहे हैं, ये मत सोचिएगा, रोजगार हम बोल रहे हैं, नौकरी नहीं, समझ गए कि नहीं।
आपको कुछ कुछ राज्य भी बता देते हैं कहाँ कहाँ से आया है और कौन कौन कंपनी आया है। टेक्सटाइल का 10 कंपनी झारखंड सरकार को बताया कि ठीक है, अगर आपके यहाँ मजदूर है तो मेरे यहाँ काम है, जिसमें है कॉटन वर्ल्ड बेंगलुरु में 500 आदमी का ज़रूरत है, Asian fabric private limited Tamil Nadu में 200 लोगों का ज़रूरत है। ये लोग कंपनी कहा है कि आप आई मतलब हम लोग टेक्सटाइल इंडस्ट्री से हैं, आप अगर मजदूर भेज सकते हैं जो टेक्सटाइल में काम करता है तो हमको ज़रूरत है। इसके साथ पुणे में है, गुजरात में है, चेन्नई में है, त्रिपुरा में है, वहाँ से भी टेक्सटाइल इंडस्ट्री वाले लोगों ने मांग किया है कि अगर ठीक है झारखंड के मजदूर हैं, आना चाहते हैं तो आ जाइए, मेरे पास रोजगार है। और आपको बता दें, इससे पहले मुख्यमंत्री 1660 मजदूरों को वो लोग सड़क निर्माण काम में लगा हुआ था लेह लद्दाख में, लॉकडाउन में आया था, फिर मुख्यमंत्री उनको भेजे रजिस्टर्ड करके कि भाई सारा सुख सुविधा मिलेगा। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन उनको लेके गई थी, वो लोग भी अक्टूबर में वापस आ रहा है क्योंकि वहाँ का काम कंप्लीट हो गया है। तो 1660 मजदूर जो लेह लद्दाख भेजे गए थे राज्य सरकार के द्वारा, अब वो अक्टूबर में वापस आ जाएंगे। सरकार का मानना है कि हम कौन सा मजदूर अब इतना, भाई मान लीजिए साढ़े दस लाख आदमी रोजगार मांग रहा है और सरकार के पास अभी तीन ही हजार के लिए रोजगार आया, वो भी दूसरा राज्य में, तो बोला किसको प्राथमिकता देंगे? तो प्रवासी मजदूर को सरकार प्राथमिकता देगी, जो बाहर काम करते थे और वो अब झारखंड आया है। तो वो लोग के मतलब विभाग एक मान के चला है कि लोगों को नौकरी संबंध में विज्ञापन जारी किया जाएगा, ठीक है, एक विज्ञापन सरकार के द्वारा जारी किया जाएगा श्रम विभाग के, और प्रवासी मजदूरों को उसमें प्राथमिकता मिलेगी। और प्रवासी मजदूरों के बाद अन्य लोगों को नौकरी दी जाएगी। आपको बता दें कि लेबर नेट एक बेंगलुरु का कंपनी है, लेबर नेट नाम उस है संस्था का, उसने सरकार के साथ एमओयू किया है। वो कह रहा है कि मजदूरों का जाल टाइप का जहाँ पे जहाँ ज़रूरत होगा वहाँ हम आपको बताएंगे और आपके झारखंड के मजदूरों को वहाँ काम लगाएंगे। तो श्रम विभाग अब इनके साथ मिल के काम कर रहा है। पहले से आपको बताएं ही 27 मार्च 2020 से फिया फाउंडेशन भी काम कर ही रहा है, रजिस्ट्रेशन से लेके वापस लाने में मजदूरों का सहयोग किया, अब उनको रोजगार देने का। तो कुल मिला के जो भी झारखंड के चैम्बर ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री के लोग जुड़े हुए हैं, मेरा ये कार्यक्रम देख रहे हैं या उनके जो लोग जानने वाले देख रहे हैं, आप लोग से हाथ जोड़ के विनती है, थोड़ा रोजगार और बढ़ाइए, स्किल और बढ़ाइए, सरकार से जो भी मदद चाहिए वो आप लीजिए। नहीं हो पा रहा है तो आप लोग भी धरना प्रदर्शन कीजिए कि अगर सरकार हमको इतना कुछ दे देगी तो हम 5000 लोगों को रोजगार दे देंगे। हालांकि झारखंड में रघुवर दास के समय एक टेक्सटाइल मिल खुला भी था, और मांझी में और इधर, तो वो तो अब बंद हो गया है। तो आप लोग अगर सस्टेनेबल कोई ऐसा रोजगार कर रहे हैं जिसमें झारखंड के लोगों को सबसे ज़्यादा आप रोजगार दे सकते हैं और ठीक ठाक दे सकते हैं, तो आप झारखंड सरकार से मिलिए। और चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लोगों को जितना इंडस्ट्री चला रहे हैं झारखंड में, उनसे आग्रह है कि अगर कोशिश कीजिए, आप पे बहुत ज़्यादा लोड भी ना बढ़े, अगर पाँच पाँच दस दस करके भी आप अपना जो employment फोर्स है उसको बढ़ा सकते हैं मजदूरों की संख्या, तो कृपया करके बढ़ा लीजिए, क्योंकि बेरोजगारी बहुत है। पांच आदमी का भार आप खुद उठाइए। सरकार का काम था हेमंत जी, आपका काम था, हम कर दिए, यही अपील है। बाकी सारे जो उद्योगपति है, छोटे हो या बड़े झारखंड वाले, उनको कीजिए। एक मेरा सलाह भी है, हालांकि हमको नहीं देना चाहिए ये सलाह, काहे कि सरकार इसका ना पेमेंट कर रही है और ना मांग रही है, फिर भी मुफ्त में हम सलाह दे दे रहे हैं। सलाह ये है हेमंत जी कि झारखंड में जो भी निर्माण हो रहा है, आप उसमें कह दीजिए यहाँ के भी टीएमटी बार लगेंगे, यहाँ का ही सीमेंट लगेगा, यहाँ का ही पाइप लगेगा, यहाँ का ही नट लगेगा, बोल्ट लगेगा, ताकि यहाँ के भी इंडस्ट्री को मिले। आप यहाँ के इंडस्ट्री को सिर्फ मार्केट उपलब्ध करा दीजिए, बाकी वो लोग अपना व्यवस्था मेरे अनुसार से कर लेगा। तो आप ये एश्योरेंस दे दीजिए कि अगर आप झारखंड में माल बनाते हैं तो आपका सौ फीसदी माल खपत हो जाएगा, बाकी उद्योगपति दौड़े दौड़े चले आएंगे, लाख झंझट रहेगा, वो लोग अपने स्तर पे देख लेगा। आप उनको कहिए कि आपका डूबेगा नहीं, अगर आप पाइप बनाते हैं तो सारा पाइप हम लोग कंज्यूम कर लेंगे। ऐसे भी झारखंड को अभी बहुत ज़रूरत है।
Thefollowup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.